तो पहारों पर हुए बेब आसम बरसाथ के बाद अब दिल्ली पर बार का खत्रा मंदा रहा है आपको पतादे दिल्ली को लेकर अलर्ट जारी किया गया है कि अगले कुछ घंटों में यम्ना नदी का जलसतर खत्रे के निशान के काफी उपर जा सकता है हत्नी खुन बेराच से लगता चोड़ा जारा पानी दिल्ली के लिए मुसीबत का सबब बन सकता है राजधानी दिल्ली में बाढ़ के खत्रे का लोड़ खत्रे के निशान से उपर पहुँची यम्ना नदी पहाडों में हो रही लगातार बेमौसम बारिश के चलते मैदानी लागों के मुसीबतें बढ़ती जा रही है और इस वक अर्राजधानी दिल्ली में भी बाढ़ का खत्रा मंटराने लगा है अमबारिश के चलते हर्याना की यमौना नगर में खत्री कुंट पैराज का जलस्तर बढ़ गया है सोवान शाम साड़े साथ बजे खत्री कुंट का जलस्तर बढ़कर दो लाग क्यूसर पर पहुँच गया है कि अगले कुछी घंटों में दिल्ली तक पानी पहुँच सकता है दिल्ली में यमौना खत्री के निशान के पास पहुँची खत्री ने कुंट पैराज से पानी छोड़ने के बाद खत्रा है पुराने रेलवे पुल पर यमौना का अस्तर दो सो चार दश्मलों आठ चार बीटर है जबके पुराने पुल पर खत्री का निशान है दो सो चार दश्मलों आठ तीर बीटर कई जगा यमौना नदी खत्री के निशान से सत्रा सेंटीमीटर उपर पहुँच गई है इसे लेकर दिल्ली के अधिकारी भी अलोट पर है दिल्ली के साथ साथ हर्याना के अधिकारी भी लगातार हर घंटे पानी के बढ़ते लेवल की समीख्षा कर रही है खतनी कुंड बैराजपर अधिकारी लगातार नजर पनाए हुए है वहीं हर्याणा में भी प्रशासन की ओर से अलर्ट जारी कर दिया गया है मेहरों के अपूर्ती भी बंद कर दी गया है यह वना के आसपास की गाउं में भी लोगों से अफील की जा रही है कि वो पानी के पास ना जाएं आपको बता दे कि तीन दिनों से लगातार बारिश हो रही है खास कर हिमाचल प्रदेश और उत्रा खंड के पाहडों में भी भारी बरसात होई है इसकी वजों से पाहडों से पानी नदियों में आ गया जिससे खतनी कुंट का जलस्तर भी बढ़ने लगा और खतनी कुंट का जलस्तर बढ़ना दिल्ली के लिए खतरे की घंटी है आशी शर्मा यमुना नगर आज तक और इस वक्त यमुना खिनारे से हमाई समवाता सुशान्त मेहरा हमाई साज जुड़ गए है कहां तक यमुना का जलस्तर पहुँच चुका है देखिए नेक हैं आपको बताना चाहूंगा कि जिस तरीके से हतनी कुंट वेराज से पानी एका एक छोड़ा जा रहा है उसके बाद से यमुना का जो जलस्तर है वो लागातार बढ़ता जा रहा है पुराना यमुना के जो लोहे का पूल है उसमें आप मैं मुझूद हूँ अपने कैमरा परसंट से दिखाना चाहूंगा कि यमुना जो है वो अपने खत्रे के निशान से तकरीबन तकरीबन 25 सेंटीमीटर उपर वहरी है क्योंकि आप देख सकते हैं कि इस वक्त यमुना का जो जलिस्तर है वो 205.8 सेंटीमीटर के आसपस यहाँ पर पहुँच गया है तकरीबन 1,34,000 प्यूसक पानी जो है वो छोड़ा गया है जो देर शाम तक जो है वो पहुचनी की उमीद हो और ऐसे में यमुना का जलिस्तर लोही के पुल और आसपस की जो तमाम निशले इलाके हैं उनके उपर खत्रा जो है वो मनराएं लगा है प्रसाशन की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है ताकि आसपस की जो निशले इलाके हैं लेटिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले